आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे अध्याय सात, जिसका नाम है नए प्रश्न नए विचार। तो आइए शुरू करें। देखिए, इसमें एक अनघा बच्ची है जो कि पहली बार विद्यालय के सैर पे जा रही है। तो स्टेशन पर जब उसकी माँ उसको छोड़ने के लिए आती है तो अध्यापिका यानी कि मैडम से कहती कहती है बच्चों को बुद्ध के बारे में बताने के साथ साथ उन्हें सारनाथ दिखाने को भी ले जाइए। अब बच्चे के मन में एक जिज्ञासा होती है कि बुद्ध आखिर कौन थे और ये सारनाथ क्या है। तो सारनाथ के बारे में आखिर ऐसा क्यों कहा कहा अन अनिघा के अनघा के माने, आइए इसको हम देखते हैं। बुद्ध, इस पाठ की शुरुआत बुद्ध की कहानी से होती है। देखिए, जैसे हम लोग जानते हैं, जैसे हम लोग अलग-अलग धर्म, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जैसे जानते हैं, इसी तरीके से एक अलग धर्म है जिसका नाम है बौद्ध धर्म। तो इसकी जो स्थापना किया था उसका नाम था सिद्धार्थ, और जिसका नाम गौतम भी, गौतम बाद में पड़ा। और यही गौतम को जब बुद्धि की प्राप्ति होती है तो इन्हीं का नाम पड़ जाता है बुद्ध। तो आइए हम इस इसकी कहानी को जानते हैं। ज, उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेज़ी से परिवर्तन हो रहे थे। जैसा कि हमने अध्याय छः में पढ़ा कि महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे। हजारों सालों के बाद फिर से नए नगर उभरे थे। गाँवों के जीवन में भी बदलाव आ रहा था। किस प्रकार से आ रहा था इसको हम अध्याय दस में देखेंगे। बहुत से विचारक इन परिवर्तनों को समझने का प्रयास कर रहे थे। वे जीवन के सच्चे अर्थ को जानना चाह रहे थे कि आखिर जीवन का सच्चा अर्थ क्या है, आखिर हमने जन्म क्यों लिया, आखिर हमारे जन्म का उद्देश्य क्या है। बुद्ध क्षत्रिय थे, जो कि हमने अध्याय छः में पढ़ा था कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, चार वर्ण में विभाजित किया गया था समाज को। तो उसी में से बुद्ध जो थे वो बुद्ध यानी कि गौतम या कह सकते हैं सिद्धार्थ, ये क्षत्रिय थे और एक शाक्य नामक छोटे से गण थे। गण मतलब व्यक्तियों का समूह। तो एक गण था जिसका नाम, हर एक गण का अपना एक अलग नाम होता था। उसी में से एक शाक्य नामक गण था जिसका जिससे संबंधित था सिद्धार्थ यानी कि गौतम बुद्ध।
युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया। अनेक वर्षों तक वे भ्रमण करते रहे तथा अन्य विचारकों से मिलकर चर्चा करते रहे। बाद में ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने स्वयं ही रास्ता ढूंढने का निश्चय किया। इसके लिए उन्होंने बोध गया, जो कि इस समय बिहार में है, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। अंततः उन्हें वहाँ पे ज्ञान प्राप्त हुआ। इस उसी दिन से बोधि वृक्ष, उस पीपल के वृक्ष को बोधि वृक्ष कहा जाता है। इसके बाद से वे बुद्ध के रूप में जाने गए, सिद्धार्थ बुद्ध के रूप में जाने जाने लगे, गौतम बुद्ध के रूप में। यहाँ से वे वाराणसी के निकट स्थित सारनाथ गए। तो सारनाथ वह स्थान है जहाँ पर वह पहली बार उपदेश दिए थे, इसलिए सारनाथ का विशेष महत्व है। उसके बाद जो दूसरा विशेष महत्व का स्थान है वह है कुशीनारा, जहाँ पे मृत्यु से पहले शेष जीवन उन्होंने पैदल, कुशीनारा में मृत्यु से पहले शेष जीवन उन्होंने पैदल एक ही स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया था। तो इस तरीके से हमने देखा बुद्ध की कहानी। बुद्ध ने शिक्षा दी, बुद्ध की शिक्षाओं के ऊपर अब हम ध्यान देते हैं कि उन्होंने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है और ऐसी हमारी, ऐसा क्यों है, जीवन कष्टों और दुखों से क्यों भरा है? क्योंकि ऐसा हमारी इच्छा और लालसाओं के कारण है। लालसा यानी कि हमें कुछ पाने की जो इच्छा होती है, तीव्र इच्छा होती है, तो उसे को लालसा कहा गया है। तो जो लालसाएँ ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पूरी हो हो। जैसे कि उदाहरण के लिए बहुत सारे स्टूडेंट किसी भी पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए फॉर्म भरते हैं, और ये ज़रूरी नहीं है कि सबका सिलेक्शन हो जाए, तो उसमें से कुछ का सिलेक्शन होता है, कुछ का अधिकतर का नहीं हो पाता है। तो वही कह रहा है कि हमारी इच्छा और लालसा के कारण ही हमें जीवन में कष्ट और दुख भर जाते हैं। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्टि नहीं आती है। जैसे कि एक वस्तु, जैसे कि किसी के पास अगर बाइक है तो उसे कार की इच्छा होने लगती है, कार है तो बड़ी कार की इच्छा होने लगती है, बड़ी कार अगर आ जाती है तो फिर उन्हें इच्छा होती है हेलीकॉप्टर की। तो इस तरीके से इच्छाएं बढ़, बढ़ती रहती हैं। बुद्ध ने इस लिप्सा को तन्हा, तन्हा यानी कि तृष्णा, तृष्णा यानी कि मोह माया का है। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम इस लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। यानी कि पहले ही उनकी शिक्षा थी कि जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है। क्यों भरा हुआ है, इसका कारण उन्होंने बताया कि इच्छा और लालसा, और इससे मुक्ति का उपाय बताया आत्मसंयम। आत्म संयम का मतलब है कि आप उतने की ही इच्छा रखें जिससे आप जीवित रह सके, ध्यान कर सके और आपके शरीर को जितनी की आवश्यकता है, जितने कम से कम चीज़ों की आवश्यकता है, जितने कम से कम में आप अपने जीवन निर्वाह कर सकें। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्यों के साथ साथ जानवरों के जीवन का भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों के परिणाम, चाहे वे अच्छे हों या बुरे, हमारे वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करते हैं। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की भाषा, जो उस समय प्राकृत भाषा थी, उसमें दी, और ऐसा उन्होंने इसलिए दिया ताकि सामान्य लोग उनके संदेश को समझ सकें। अगर वेद की रचना की बात करें तो वो प्राकृत यहाँ पे दिया हुआ है, वेदों की रचना के लिए किस भाषा का प्रयोग हुआ, तो प्राकृत संस्कृत की का प्रयोग हुआ। यानी कि जो शुरुआती संस्कृत थी, जो मूल संस्कृत भी जिसे कहते हैं, उस संस्कृत में वेदों की रचना हुई, जो कि आज के संस्कृत से काफ़ी अलग थी। बुद्ध ने कहा कि लोग किसी शिक्षा को लेकर केवल इसलिए स्वीकार नहीं करें कि बुद्ध ने उनका उपदेश दिया है, बल्कि उसे अपने विवेक से मापे। अब इसी तरह के एक वक्तव्य अगले पृष्ठ पे दिया हुआ है, यह है किसा गौतमी की कहानी। एक समय की बात है कि किसा गौतमी नामक एक स्त्री का पुत्र मर गया। वह इस बात से इतनी दुखी हुई कि वह अपने बच्चे को गोद में लिए नगर की सड़कों पर घूम घूम कर घूम घूम कर लोगों से प्रार्थनाएं करने लगी कि कोई उसके पुत्र को जीवित कर दे। एक भला व्यक्ति, यानी कि एक अच्छे व्यक्ति जो समझदार व्यक्ति था, उन्होंने उसे बुद्ध के पास ले वो ले गए। बुद्ध ने कहा, मुझे एक मुट्ठी सरसों के बीज ला कर दो, मैं तुम्हारे पुत्र को जीवित कर दूंगा। किसा गौतमी बहुत प्रसन्न हुई, पर जैसे ही वह बीज लाने के लिए जाने लगे तभी बुद्ध ने उसे रोका और कहा, यह बीज एक ऐसे घर से मांग कर लाओ जहां किसी की मृत्यु न हुई हो। किसा गौतमी एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे गई, लेकिन वह जहां भी गई उसने पाया कि हर घर में किसी न किसी के पिता, माता, बहन, भाई, पति, पत्नी, बच्चे, चाचा, चाची, दादा, दादी की मृत्यु हुई थी। यानी कि हर एक के घर में किसी न किसी की मृत्यु हुई थी। आखिर इस घटना से क्या शिक्षा देने का प्रयास कर रहे थे बुद्ध उस दुखी माँ को? तो उसमें ये बता, वो बताने की इच्छा कर रहे थे कि आखिर जी, जीवन की एक सच्चाई है मृत्यु, अटल सत्य है मृत्यु, यानी किसी न किसी, हर घर में किसी न किसी को मरना पड़ता है, यानी कि हर एक की मृत्यु निश्चित है और हर एक ऐसा कोई नहीं है जिसका कोई अपना मरा ना हो। यही बताने का प्रयास इनडायरेक्टली यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से कर रहे थे। अब आइए समझते हैं उपनिषद के बारे में। उप मतलब होता है, उप मतलब होता है समीप, निषद मतलब गुरु के, यानी कि गुरु के समीप बैठना। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे उसी समय या उससे भी थोड़ा पहले दूसरे अन्य चिंतक भी कठिन प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक थे। इनमें से अधिकांश चिंतकों का यह मानना था कि इस विश्व में कुछ तो ऐसा है जो अस्थायी है और जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। उन्होंने इसका वर्णन, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि कभी ख़त्म नहीं होती है, और इसी अस्थाई चीज़ को, अस्थाई चीज़ों को उन्होंने नाम दिया आत्मा तथा ब्रह्म, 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 आत्मा तथा ब्रह्म अथवा सार्वभौम आत्मा। वे मानते थे कि अंततः आत्मा तथा ब्रह्म एक ही है। आत्मा तथा ब्रह्म एक ही है, यानी कि उसमें कोई अंतर नहीं है। और इन्हीं इसी तरह के कई विचारों का संकलन है उपनिषद। उपनिषद की अगर बात करें तो उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा है। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना, यानी गुरु के समीप बैठकर बातचीत के द्वारा जो संकल का जो संकलन है वही है उपनिषद। और उपनिषदों की संख्या बताई गई है 108। प्रायः यह विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। अब ये देखिए बुद्धिमान भिखारी। 108 उपनिषदों में से एक छंदोग्य उपनिषद है, उसी के, के ऊपर ये आधारित है कहानी। सौनक व अभिप्रतारिण नामक दो ऋषि सार्वभौम आत्मा की उपासना करते थे। एक बार ज्यों ही वे भोजन करने के लिए बैठे, एक भिखारी आया और भोजन मांगने लगा। सौनक ने कहा, हम तुम्हें कुछ नहीं दे सकते। भिखारी ने पूछा, विद्वज्जन, यानी कि विद्वान एक को कहते हैं, एक से अधिक के लिए विद्वज्जन। विद्वज्जन, आप किसकी उपासना करते हैं? अभिप्रतारिण ने उत्तर दिया, सार्वभौम आत्मा की।
ओह, इसका मतलब आप यह जानते हैं कि यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है, यानी कि हर जगह मौजूद है। ऋषियों ने कहा, हाँ हाँ, हम यह जानते हैं। भिखारी ने फिर पूछा, अगर यह सार्वभौम आत्मा संपूर्ण विश्व में विद्यमान है, हर यानी कि हर जगह मौजूद है, तो यह मेरे अंदर भी विद्यमान है। मैं कौन हूँ इस विषय, इस विश्व का ही तो भाग हूँ। तुम सत्य बोलते हो युवा ब्राह्मण, इसलिए हे ऋषियों, मुझे भोजन न देकर आप उस सार्वभौम आत्मा को भोजन देने से मना कर रहे हैं। भिखारी की बात की बात की सच्चाई जानकर ऋषियों ने उन्हें भोजन दे दिया। इन चर्चाओं में भाग लेने वाले अधिकांशतः पुरुष, ब्राह्मण तथा राजा होते थे। कभी-कभी गार्गी गार्गी जैसे स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। गार्गी बहुत बड़ी विदुषी थी। विद्वान विदुषी, विद्वान का पर्यायवाची सॉरी विलोम होता है विदुषी। विद्वता के लिए प्रसिद्ध गार्गी राज दरबारों में होने वाले वाद विवाद में भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम ही हिस्सा लेते थे। लेकिन इसका एक अपवाद है सत्यकाम जावाल। सत्यकाम जावाल नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा यानी कि सत्य को जानने की तीव्र इच्छा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया तथा वह अपने समय के सार्व सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बन गए। उपनिषदों के कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया, जिसके विषय में, शंकराचार्य के विषय में आप कक्षा छः में पढ़ोगे। उसके बाद देखिए, यह है व्याकरणविद यानी कि व्याकरण की रचना करने वाले, संस्कृत व्याकरण की रचना करने वाले पाणिनि। इस युग में कुछ अन्य विद्वान की विद्वान भी खोज कर रहे थे। इन्हीं प्रसिद्ध विद्वानों में एक पाणिनि ने संस्कृत भाषा के व्याकरण व्याकरण की रचना की। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की रचना की। यह यह सूत्र बीजगणित के सूत्रों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। इसका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोगों के नियम लघु सूत्रों, जिनकी संख्या लगभग तीन हजार है, लघु सूत्रों के रूप में लिखे। अब हम बात करते हैं जैन धर्म की।
इसी युग में, यानी कि जिस युग में सिद्धार्थ हुए हैं, उसी युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के सर्वाधिक महत्वपूर्ण विचारक वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह वह बज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। बज्जी संघ के विषय में हमने अध्याय छः में पढ़ा है। बज्जी जो कि मगध के पास ही एक संघ था, एक जनपद था। वही क्या वहाँ पर कई सारे कुल थे, उसमें से एक कुल है लिच्छवी कुल, उसी का ये एक राजकुमार था, क्षत्रिय राजकुमार था। इस संघ तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन व एकाकी, एकाकी मतलब अकेला, एलोन, एकाकी जीवन व्यतीत किया। इसके बाद उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उनके, उनका सबसे, उनकी पहली सब शिक्षा थी कि जिनको भी सत्य जानना है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, उन्हें सबसे पहले घर छोड़ देना चाहिए। उन्हें अहिंसा के नियमों का कड़ाई से पालन पालन करना चाहिए, यानी कि किसी भी जीव को कष्ट दे, नहीं देना चाहिए और न ही उनकी हत्या करनी चाहिए। उनका कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं, सभी के लिए जीवन प्रिय है। महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत में दी। प्राकृत में क्यों दी? क्योंकि उस समय साधारण जन की भाषा यही थी, तो साधारण जन को समझाने के लिए उन्होंने उनके भाषा में ही शिक्षा दी। देश के अलग-अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग-अलग रूप प्रचलित थे। प्रचलन क्षेत्र के आधार पर ही उनके अलग-अलग नाम थे। जैसे मगध में बोली जाने वाली प्राकृत मागधी कहलाती थी। जैन नाम से जाने गए महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन बिताना होता था। उन्हें पूरी तरह से ईमानदार होना पड़ता था तथा चोरी न करने की उन्हें सख्त हिदायत दी गई थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था, यानी कि पुरुषों को वस्त्र भी त्याग देने पड़ते थे। यानी कि ये लोग फिर बाद में ये, ये जो जैन धर्म के लोग थे, बाद में ये दो शाखाओं में बट गए। एक कहलाए दिगंबर, यानी कि जिन दिक जोड़ अंबर, जिनका, जिनकी पूरी दिशाएँ, यानी कि दिशाएँ ही जिनका वस्त्र हो, उन्हें दिगंबर कहा गया। और श्वेतांबर, श्वेत वस्त्र को धारण करने वाले। तो आगे इसमें ये चीज़ हुआ। जैन की अगर बात करें तो जैन शब्द का जीन से निकला है और जीन का मतलब होता है विजेता। तो महावीर के लिए जिन शब्द का प्रयोग क्यों हुआ? तो महावीर क्योंकि उन्होंने अपने इच्छाओं पर, अपनी अपेक्षाओं पर विजय प्राप्त की थी, तो इसलिए उन्हें जैन कहा गया।
अधिकांश व्यक्तियों के लिए ऐसे कड़े नियमों का पालन करना बहुत कठिन था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया। कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्खु भिक्खुणी बने लोगों को भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। किसानों के लिए इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़ों मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात गुजरात गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटक में भी फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायी यानी कि उनके मानने वाले, उनके जो शिष्य थे, उनकी शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप में ही रही। वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं लगभग 1500 वर्ष पूर्व गुजरात में वल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। अब वल्लभी है कहाँ, तो गुज आइए हम देखते हैं पृष्ठ संख्या 113 पर। ये देखिए, इसमें यह है वल्लभी, यहीं पर इनका संकलन हुआ था। तो अब आइए हम चलते हैं फिर से उसी बात को आगे बढ़ाते हैं। अब बात करते हैं संघ की। संघ, महावीर तथा बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करना ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। यानी कि बौद्ध की शिक्षाएं और जैन महावीर की शिक्षाओं में ये समानता थी कि दोनों घर को त्यागना अनिवार्य मानते थे और जो लोग घर त्याग देते थे उसके लिए उन्होंने संघ नामक एक संगठन बनाया। यहाँ पर ही इसी संघ में घर को त्याग करने वाले लोग रहते थे। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए नियम जहाँ पे संकलित किए गए यानी कि इकट्ठा किए गए हैं, उस ग्रंथ को कहा गया जाता है विनय पिटक। विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों के रहने की अलग-अलग व्यवस्था थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि संघ में प्रवेश के लिए कुछ नियम ये था कि अगर कोई बच्चा प्रवेश लेना चाहे तो उसे उसके माता-पिता से आदेश लेना पड़ता था। दासों को अपने स्वामियों से आदेश लेने की आवश्यकता थी। राजा के यहाँ काम करने वाले को राजा, राजा से आदेश लेना पड़ता था। कर्जदारों को देनदारों से, यानी कि जिन्होंने कर्ज ले रखा है और जिन्हें वापस करना है, कर्ज वापिस, उधार वापस करना है, उनसे अनुमति लेनी होती थी। एक स्त्री को उनके पति या फिर उनके पिता से अनुमति लेनी पड़ती थी।
संघ में प्रवेश करने वाले <clears throat> स्त्री पुरुष बहुत सादा जीवन जीते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान करने में बिताते थे और दिन में एक निश्चित समय में वे शहरों तथा गांवों में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण है कि उन्हें भिक्खु तथा भिक्खुनी यानी कि भिखारी के लिए प्राकृत शब्द है भिक्खु और उसी का स्त्रीलिंग शब्द है भिक्खुनी कहा गया। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और साथ ही एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा करने के लिए वे प्यार प्रायः बैठ के भी क्या किया करते थे। संघ में प्रवेश करने वाले वालों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाएँ गणिकाएँ यानी कि जो देह व्यापार में संलग्न थे तथा दास शामिल थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा तथा कुछ लोगों ने संघ में अपने जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की रचना की। अब देखिए, पिछले अध्याय में जो हमने संघ की बातें पढ़ी और उससे ये संघ अलग है। उस वहाँ पे संघ थी एक राजनीतिक संस्था, जबकि यहाँ पे ये एक संघ है धार्मिक संस्था। <clears throat> विहार। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे, लेकिन वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक ही स्थान पर निवास करते थे। ऐसे समय वे अपने अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनवाए गए अस्थायी, यानी कि जो अस्थायी निवास नहीं होता है, वहाँ पर अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहते थे। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, संख्या बढ़ती गई, तो भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक अस्थायी शरण शरण स्थल की आवश्यकता का अनुभव किया। तब कई शरण स्थल बनाए गए जिन्हें विहार कहा गया, यानी कि शरण लेने के लिए, यानी कि जो आपात समय में शरण स्थली थी उसी को विहार कहा गया। आरंभिक विहार लकड़ी के बनाए गए तथा बाद में इनके निर्माण में ईंटें ईंटों का प्रयोग होने लगा। पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ विहार पहाड़ियों को खोदकर बनाए गए। अब देखिए, प्राय <clears throat> एक बौद्ध ग्रंथ से एक महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। जिस तरह महासागरों में मिलने पर नदियों की अलग अलग पहचान समाप्त हो जाती है, उसी तरह बुद्ध के अनुयायी जब भिक्षुओं की श्रेणी में प्रवेश करते हैं तो उन्हें अपना वर्ण, श्रेणी, परिवार सब त्यागना पड़ता है। इस एक इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो किस धर्म या के, किस विचार के मानने वाले हैं। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। अधिकांशतः स्थानीय व्यक्ति भिक्षु भिक्षुणियों के लिए भोजन, वस्त्र तथा दवाइयाँ लेकर आते थे, जिसके बदले ये भिक्षु और भिक्षुणी लोगों को शिक्षा देते थे।
आगे आने वाली शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैल गया। अब ये कहाँ कहाँ फैला इसके विषय में हम लोग अध्याय दस में पढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ आश्रम व्यवस्था। आश्रम व्यवस्था क्या है? तो जैन और बौद्ध धर्म जिस समय लोकप्रिय हो रहे थे उसी समय ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था का विकास किया। यहाँ आश्रम शब्द का तात्पर्य लोगों द्वारा रहने तथा ध्यान करने के लिए प्रयोग माने वाले स्थान नहीं है। उनका मतलब है जीवन के विभिन्न चरण। उन्होंने चार चरणों में पूरे जीवन को विभाजित किया। पहला चरण था ब्रह्मचर्य, दूसरा था गृहस्थ, तीसरा वानप्रस्थ और चौथा संन्यास। ब्रह्मचर्य में क्या होता था कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य से ये उम्मीद की जाती थी कि वो जीवन को सादा जीवन बिताए के तरह बिताएंगे और वेदों का अध्ययन करेंगे। गृहस्थ आश्रम का मतलब था कि वह विवाह करके गृहस्थ के रूप में रहना रहेंगे और वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी थी और अंत में सब कुछ त्याग कर सन्यासी बन जाना था। आश्रम व्यवस्था ने लोगों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में लगाने पर बल दिया। प्रायः स्त्रियों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और उन्हें अपने पतियों द्वारा पालन किए जाने वाले आश्रमों का ही अनुसरण करना होता था। तो इस तरीके से हमने ये पढ़ा। अब ये जानते हैं कि आखिर इस समय में बाकी जगह पे क्या होता था। तो ईरान में जरथुस्त्र एक ईरानी पैगंबर थे। उनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में मिलता है। जेंद अवेस्ता की भाषा तथा उसमें वर्णित रीति रिवाज वेदों की भाषा रीति रिवाजों से काफ़ी मिलते जुलते हैं। जरथुस्त्र की मूल शिक्षा का सूत्र था है सद्विचार, सद्वचन तथा सद्कार्य। हे ईश्वर, बल, सत्य प्रधानता एवं सद्विचार प्रदान कीजिए जिनके जरिए हम शांति बना सकें। ये उनके उनका मूल्य वाक्य है। एक हज़ार से अधिक वर्षों तक जरथुस्त्रवाद ईरान का एक प्रमुख धर्म रहा। बाद में कुछ जरथुस्त्रवादी ईरान से आकर गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय नगरों में बस गए। वे लोग वे लोग ही आज के पारसियों के पूर्वज हैं। तो इस तरीके से हमने आज समझा अध्याय सात। अगले भाग में हम लोग जानेंगे अध्याय आठ के बारे में, जिसका नाम है अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Have a nice day, take care.